Hello friends, welcome to gharelu aushdhi. Gharelu aushdhi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। लाइफ में नेचुरल रहें, हेल्दी रहें। Be natural, be healthy in your life. दोस्तों, जितना नेचुरल रहेंगे उतना हेल्दी और फिट और फाइन रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और बताते हैं किस चीज़ के बारे में इस वीडियो में आपको बताया जा रहा है। दोस्तों, आपको स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रहा होगा, ये है हेड और हेड में है हेयर, हेयर में है dandruff. ये तीन चीज़ों का जो समुचित प्रॉब्लम है, इसका समाधान क्या हो सकता है, घर में ही आप कैसे बना सकते हैं, कैसे dandruff से निजात पाया जा सकता है, उसके बारे में इस वीडियो में बताया जा रहा है। Dandruff आमतौर पे इसकी जो डेंसिटी होती है कई लोगों में बहुत अधिक होती है, कई लोगों में मेडियोकर होती है, कई लोगों में बहुत कम होती है, कई लोगों में कंप्लीट नहीं होती। लेकिन जो ये फंगस के कारण dandruff हो जाते हैं, तो इसको कैसे ठीक किया जाए, क्या क्या इसमें इंग्रेडिएंट की ज़रूरत होती है, उसके लिए इस वीडियो को मैं लेके आया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं और बताते हैं जो भी विभिन्न प्रकार के dandruff होते हैं उनको कैसे आप घर बैठे आसानी से अपने दवाइयों से ठीक किया जा सकता है। आपको महत्वपूर्ण सामग्री में मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ क्या चाहिए। सबसे पहले चाहिए आपको एक फ्रेश कोकोनट ऑयल। ध्यान रहे, मार्केट में कई प्रकार के ऑयल मिलते हैं, लेकिन आपको अगर नेचुरली निकाल सकते हैं तो सबसे सर्वोत्तम है। अगर नहीं निकाल पाते हैं तो प्रयास कीजिए सबसे शुद्ध ऑयल मिले, सबसे शुद्ध ऑयल। आपको तय करना है कि आप कहाँ से आप ला रहे हैं। ये ऑयल चाहिए कम से कम, अगर आप ढाई सौ एम एल ख़रीदते हैं तो सही है, नहीं तो 400 या 500 एम एल ख़रीद लीजिए, ताकि एक बार बनाइए, बार-बार इस्तेमाल कीजिए। दूसरी जो सामग्री है आपको दिख रही होगी, ये दानों के रूप में आपको समझ में आ गया होगा, ये है कैम्फर, हिंदी में इसे कपूर बुलाते हैं। ये कपूर शुद्ध होना चाहिए। आमतौर पे बहुत सारे नकली कपूर भी आते हैं, लेकिन ये कपूर शुद्ध होना चाहिए। इस कपूर को कैसे इस, इसमें इस्तेमाल करना है वही इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ। आपको लाभ क्या क्या होगा ये देखिए। किसी प्रकार का हेयर का dandruff हो, लॉन्ग हेयर, ये दोनों में बहुत मदद करेगा। hair dandruff को बिल्कुल सही कर सकता है ये, अगर आप इसका नियमित उपयोग करते हैं एक महीने के आसपास, तो आपको रिजल्ट एक सप्ताह में दिख जाएंगे कि ये फ़ायदे कर रहे हैं या नहीं। इसको बनाया कैसे जा सकता है उसके बारे में चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जो बताया हूँ, कोकोनट ऑयल चाहिए, कितने, ढाई सौ एम एल ले लीजिए या फिर फोर हंड्रेड एम एल ले लीजिए।
उसके बाद कैम्फर चार पीस ले लीजिए, ये जो मैं दिखाया हूँ पीसेस में चार कैम्फर चाहिए 400 हंड्रेड एम एल में, इसी के रेशियो में होना चाहिए। आप पाँच भी डाल सकते हैं 400 हंड्रेड एम एल में, कोई बड़ी बात नहीं है। तो चार पाँच फोर हंड्रेड एम एल में आप डाल सकते हैं। कैम्फर ले लीजिए, इसको कैम्फर यानी कपूर को तोड़ के कूट लीजिए, यानी पाउडर बना दीजिए इसको। इसको पाउडर बना देंगे जब आप कैम्फर को, तो कैम्फर पाउडर बनाने के बाद इसको ऑयल में डाल दीजिए। ऑयल में डालने के बाद ये एक दिन इसको ऐसे ही छोड़ देना है, ये ध्यान रहे, एक दिन ऐसे ही मिला के छोड़ देना है। और इसको एक दिन के बाद अपने सिर में रात को सोते समय लगाएं। और जब आप सुबह उठें तो आपको सबसे महत्वपूर्ण चीज़ करना है, सुबह आप उठें तो आपको क्या करना है उससे पहले मैं बता दूं, जब आप ऑयल लगाएं बालों में तो एक कटोरी में ऑयल को निकाल लें, अपने उंगलियों को भिगो के जड़ों तक अच्छे से लगाना है इस ऑयल को। और हेयर कैप पकड़ पहन के आपको या कपड़े बांध के सो जाना है, ताकि जो कुछ भी उसमें रहे बाल में जुए से लेके dandruff से लेके सब ख़त्म हो सकती है। तो कपड़े पहन के आप सो जाएं और सुबह आपको शैम्पू करना है, वो भी किससे शैम्पू कर सकते हैं आप, रीठा भिगो के उससे कर सकते हैं, नहीं है तो आप अपनी सामान्य शैम्पू का इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको सूट करता हो। इसका इस्तेमाल आप करिए। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं पंद्रह दिन तो इस, इसका इस्तेमाल करने के बाद आपको महत्वपूर्ण जो फ़ायदे दिखेंगे वो आश्चर्यजनक दिखेंगे। तो दोस्तों इसका इस्तेमाल करिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। Thank you for watching gharelu aushdhi.